हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं Money9 और मैं हूं सुयश महेश्वरी। आज हम बात करने वाले हैं सीमेंट सेगमेंट में जो हलचल चल रही है। ट्यूसडे को Orient Cement का अंबुजा द्वारा एक्विजिशन इंडिया के सीमेंट वॉर्स में एक और बड़ी लड़ाई का सिग्नल है, जहां Adani Group और UltraTech जैसे बड़े राइवल्स सीमेंट सेक्टर के लिए असेट्स के लिए कंपीट कर रहे हैं। ओरिएंट डील के साथ दोनों ग्रुप्स ने मिलकर पिछले दो सालों में छह सीमेंट कंपनीज अक्वायर कर ली हैं। कहानी ना शुरू हुई थी सितंबर 2022 से, जब Adani Group ने अंबुजा और एसीसी के एक्विजिशन के साथ सीमेंट सेक्टर में एंट्री ली। उसके बाद गौतम Adani Group ने संघी इंडस्ट्रीज, पेना सीमेंट्स और माई होम ग्रुप के सीमेंट बिजनेस को अपने पोर्टफोलियो में जोड़कर इंडस्ट्री का दूसरा सबसे बड़ा प्लेयर बनने का दर्जा हासिल कर लिया। जब Adani अपने सीमेंट एम्पायर को मजबूती से आगे बढ़ा रहा था, वहीं UltraTech Cement ने भी अपने एक्सपेंशन प्लान्स को तेजी दी एंड केसोराम इंडस्ट्री के सीमेंट यूनिट्स और इंडिया सीमेंट्स को अक्वायर करके अपनी पोजीशन और मजबूत बना ली। अब इस अग्रेसिव कंपटीशन के चलते दोनों सीमेंट कंपनीज इंडस्ट्री में अपना बोल बोला बाला बनाने के लिए कंपीट कर रही हैं। अब सवाल यह है कि कौन इस रेस में मार्केट लीड करेगा और इससे आपके इन्वेस्टमेंट्स पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। अगर दोनों कंपनीज की प्रोडक्शन कैपेसिटी की बात करें तो ओरिएंट के एक्विजिशन के बाद Adani Group अपनी एफ वाई ट्वेंटी एट तक कंसोलिडेटेड एनुअल कैपेसिटी 140 मिलियन टन तक बढ़ाने का टारगेट कर रहा है। इसमें ओरिएंट और पेना सीमेंट की पाइपलाइन में भी आने वाली एडिशनल कैपेसिटी है और साथ ही साथ अंबुजा और एसीसी के ब्राउनफील्ड एक्सपेंशन भी शामिल हैं। वहीं UltraTech Cement ने फाइनेंशियल ईयर 2027 तक 200 एमटीपीए टारगेट है जो उन्हें कंपेटिटिव एज देने में मदद करेगा। इसलिए ये देखना होगा कि कौन सी कंपनी अपने एम्बिशियस टारगेट्स को अचीव करेगी और उसमें कामयाब होगी। पर ये रेस सिर्फ दो प्लेयर्स में नहीं है। इंडस्ट्री के लीडर्स UltraTech और Adani के अलावा इंडिया में कुछ मेजर इंडिपेंडेंट सीमेंट मेकर्स हैं, जैसे कि Heidelberg cement, Nuvoco Vistas, JSW cement, Shree cement, Dalmia Bharat और रैमको सीमेंट। और इन प्लेयर का अभी भी मार्केट में हिस्सेदारी कलेक्टिवली 50% से ऊपर है। पर सवाल यह है कि Adani और UltraTech इतना अग्रेसिवली एक्सपैंड क्यों कर रहे हैं और इसका पूरी इंडस्ट्री पर क्या इंपैक्ट होगा और सीमेंट सेक्टर का क्या प्रोस्पेक्ट्स हैं। चलिए, एक्सपर्ट्स के मुताबिक बड़े सीमेंट मेकर जो हैं उनकी जो डिमांड ग्रोथ है, रादर बड़े सीमेंट मेकर्स की, की वजह से जो डिमांड ग्रोथ है वो कैपेसिटी से आगे बढ़ रही है, जिससे छोटे प्लेयर्स जो हैं जिनके पास स्केल और फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं है मार्केट से बाहर होते जा रहे हैं। इससे इंडस्ट्री में कंसोलिडेशन होगा और मार्केट डायनामिक्स बदलेंगे, जो छोटे मैन्युफैक्चरर्स के लिए चैलेंजिंग बन सकता है।
अगर सेक्टर के बारे में बात करें तो फिच रेटिंग के एनालिस्ट के मुताबिक मानना है कि इंडिया की जो सीमेंट की डिमांड है वो अगले चार से पांच साल में सात से आठ परसेंट बढ़ने की संभावना है, जो प्रोजेक्टेड जीडीपी ग्रोथ रेट से थोड़ा ही ज्यादा है। ये ग्रोथ इसलिए भी पॉसिबल है क्योंकि सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और हाउसिंग पर अपना ध्यान दे रही है, जो सीमेंट की डिमांड को पॉजिटिवली इंपैक्ट करेगा। अगर अब हम स्टॉक्स के बारे में बात करें तो इन तीनों स्टॉक्स यानी अंबुजा, एसीसी और UltraTech ने पिछले एक महीने में हैवी सेलिंग देखने को मिली है, जिससे स्टॉक्स में 9 टू 10 परसेंट करेक्शन आ चुका है। इनफैक्ट अगर 2024 में पिछले 10 महीनों की बात करें तो तीनों स्टॉक्स ने ही इन्वेस्टर्स को डिसअपॉइंट किया है। इन तीनों में ही रादर वन से फाइव परसेंट का करेक्शन देखने को मिला है और इसे अगर निफ्टी को कंपैरिजन करें तो निफ्टी ने तेरह परसेंट का रिटर्न दिया है। ये परफॉर्मेंस दिखाता है कि मार्केट में बदलाव के बावजूद इन स्टॉक्स ने एक्सपेक्टेड ग्रोथ नहीं दिखाई, जो इन्वेस्टर्स के लिए चिंता का विषय है।